असलाम अलेकुम और रह्मत अलाहिप बरकातु हो वैलकम चुरूहानी वल्ट बहुत उशाम दीधना से आप सब को हमारी चैनल रूहानी वल्ट में उमीद है कि आप सब ख्यारेट से होंगे हम भी अच्छे है और काफी लोग रिजड के लिए सवाल कर गए थे कि हमें रिजड हो गई है हम उसको कैसे उतारे या हमने कुछ पढ़ लिया था या हम पे ऐसा असरात हम पे जाहिर ओड़े है तो क्या हमें हमें रिजड दूनी हो गई है तो इसे तमाम सवालों के लिए अब एक एक को जवाब देना तो नही बहुत का है तो वो लोग जो बारबारी स्वाल करें थी कि आप देखके बताइए कि हमें रिज़त तो नहीं हो गई हमने कुछ पढ़ लिया हमारी आसा हो रहा है और हमें रिज़त हो गई है तो देखें कुछ भी आप ऐसा ना पढ़िये कि अगर आपके पस कोई कामिल मुर्शिद नहीं है या कोई उस्ताद नहीं है आपका कोई रुहानी रहनुवा नहीं है और फिर प्लस आप भी आमलियत में कोई भी नौलेज नहीं रखते हैं आप उसके बेसिक्स नहीं जानते हैं तो ऐसे अगर आप कोई भी ऐसे मामले में अमल करते हैं तो जाहिर है कि आपको रिज़त होगी तो बस इस चीश से बचें मुकमल तालीम हासिल करें और पहले उसके बाद आपने कोई भी अमल करना है और बिना इजाज़त अमल ना करें और इजाज़त अगर हो तब भी आपको अमल करते हैं और उसमें अगर कुछ गड़बर हो जाती है आपको पढ़ने में या हुरूफ में उसकी अदाइगी में तो भी आपको रिजित हो सकती है तो पहले जो भी आपको अमल पढ़ना हो आप उसको अच्छी तरह से देख ले याद कर ले और अगर अमल आपका कुरानी है तो आप किसी आलिम से पहले अच्छी तरह से उसको दुरूस्ट करवा ले और फिर आप पढ़ें इंशालला और जो भी आपका सीनियर हो आप उसे भी मश्वरा करें आप यानि कि अपने रुहानी उस्ताज से करें अपने मुच्छिट से करें उनको बताएं आपको बहुत अच्छी मदद मिलेगी और फिर कोई भी अमल करें और किसी भी अमल को करने से पहले इस्तखारा करें और अल्ला से भी मश्वरा करें और सेकंड जो बड़ी चीज है वो है हिसार एक तो सबसे बड़ी चीज जो होती है अमल में जो रिज़ेट से बचाती है वो होती है उस ताद की रहनुमाई उसकी अजाज़त और दूसरी होत और पहले अगर आपको हिसार करना नहीं आता है तो आप हिसार का तरीका सीख लीजिए तो बस ये तरीके हैं जिसको आपने फालो करना है तो इन्शाला आपको कभी भी रिजद नहीं होगी और अब सवाल अगर किसी को ऐसा हो गया है तो क्या करें तो ये अमल हम आपके साथ ये बहुत प्यारा और काफी अस्मूदा अमल है, कुरानी है, जिससे इंशालला अगर आपको किसी भी वजीफे, इस्म या अमल वग्यारा की रिज़त हुई है, तो हो आप नाजरीन जिसको भी रिज़त हुई हो, उसको सूरे अभासा पढ़ना चाहिए, और दिन में एक मरत अभासा पढ़े, और उसका पानी दम करके आपने पीना है, या उस शक्त को पिलाना है, जिसको रिज़त हुई है, और ये सूरे बहुत-बहुत कारामद है, और रिज़त को खतम करने के लिए भी ये सूरे बहुत-बहुत प्यारी और मुफीद है, और अगर आप कोई भी या पिर पढ़ रही है, उससे पहले भी अगर एक मरतबा आप इस सूरे की तिलावत कर लेते हैं, तो इन्शालला आप अमल की तमाम नहुसत और बद असरात और रिज़त वग्यरा से उस वक्त के महफूज रहते हैं, तो आप इस सूरे को पढ़े और जिसको रिज़त हो ग इसको पानी पर दम करके उस शक्स को रोज पिलाएं, रोज दम करना है और रोज पिलाना है, बस इन्शालला जिसको भी किसी के भी किसम की रिज़त हुई हो वो इन्शालला लगा की करब से दूर हो जाएगी, तो ये था सूरे अबवासा का अमल मुबारक जो रिज़त को था और इसलिए कि इसके मुतालिक काफी सवाल थे तो उमीद है कि आपको समझ में आ गया होगा फिर पर अगर कोई बात आपको समझ में नहीं आती है या पर इसके मुतालिक आपका कोई भी सवाल है तो आप हम से पूच सकते हैं और हमें मेर भी कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको आईडे मिल जाएगी तो इजाज़त ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में आपको इफार्ज़त से रखें और पूरी पूरी अच्छी सी तालिमात मालूमात आपको मिलने की जो भी है तो इंशाल्ला दौा में याद रखें जजाकर ला